बिहार STET 2019 केस पर बड़ी सुनबाई STET रिजल्ट परकासन पर रोक लगा जी हाँ दोस्तों आप सही सुन पा रहे हैं बिहार STET परिक्षा जो कंड़क्ट हुई थी उसमें पेपर लिग को लेकर अभ्यार्थियों के द्वारा केस पतना हाई कोट में किया गया था और उसकी स आज हुई जिसमें STET रिजल्ट प्रकासन पर रोक लगाने का आदेश पतना हाई कोट के द्वारा बिहार बोर्ड को दी गई है और बिहार बोर्ड ने ये आस्वासन दी है कि बिहार STET का रिजल्ट तब तक जाड़ी नहीं की जाएगी जब तक पतना हाई कोट का फाइनल डिसीजन नहीं आ जाता है जी हां दोस्तों आप सभी अभ्यर्थी जो लोग STET परिक्षा दिये हुए थे आप सभी अभ्यर्थी STET रिजल्ट का इंतजार कर रहे थे बिहार बिद्दाले परिक्षा समीती द्वारा ये भी इनफर्मेशन दी थी कि 15 माई से पहले कर दी जाएगी दोस्तों मैं आप लोग को बता दू कि इसी बीच पटना हाइकोट में STET 2019 केस की सुनवाई हुई इसकी अगली सुनवाई 22 माई को होने वाली है दोस्तों तब तक बिहार बिदाले परिक्षा समीती रिजल्ट जारी नहीं करेगी कसिस न्यूज के द्वारा अब ही से अपडेट किया गया है इस्टेट परिक्षा रद करने की याचिका पर पटना हाइकोट में सुनवाई प्रसंपत्र लीक होने के आधार पर दायर की गई याचिका और बिहार इसकूल एक्जामनेशन बोर्ड ने 22 माई तक रिजल्ट जारी नहीं करने का आसवासन दिया है 22 माई तक पटना हाइकोट द्वारा रिजल्ट नहीं जारी करने का निर्देश दिया गया है बिहार बोर्ड को दोस्तों आप सभी देख सकते हैं कि एक तरफ जहां प्राइमरी की बहाली फसी हुई है वहीं पे स्टेटी दोहजार उननीस बीस परिक्षा भी अब फस चुकी है जहां पर अभ्यार्थ यों को निरासा ही हर जगा हाथ लग रहा है चाहे वह त्राइमरी हो या स्टीती की अब होस्तों अब्हर्ती जो है आस लगाए करेंगे सिक्षा के रुप में वर्क करेंगे अब उनकी आस जो है कहीं न कहीं तूटती हुई नजार आ रही है कुछ अभियर्थियों के द्वारा किया गया था उसकी सुनवाई के बाद रिजल्ट परकासन पर रोक लगा दिया गया है 22 मई तक फाइनली यह कंकुलूजन नि और इलेक्षन से पहले उनकी बहाली की प्रक्रिया संपन कर दी जाएगी जो कि अब कहीं न कहीं निरासा हाथ इस्टेट अभियर्थियों को लग रही है इंतजार करनी है कि आगे क्या होगी किस तरह से हाई कोट जो है अपना डिसीजन देती है और उसी के आधार पर स्टी प्रकासन के बाद बहाली की प्रक्रिया संपन होगी